Hello guys, welcome back to our channel. तो आज हम बात करेंगे कि thyroid पेशेंट्स को फैट लॉस के लिए क्या क्या खाना चाहिए और आपकी डाइट में क्या क्या शामिल होना चाहिए। अगर आपको thyroid की प्रॉब्लम है और आप वेट लॉस करने की कोशिश कर रहे हैं तो यह एक टफ बैटल की तरह लग सकता है, लेकिन सही डाइट के साथ ये बिल्कुल पॉसिबल है। आइए जानें कि thyroid पेशेंट्स के लिए वेट लॉस करने वाली डाइट कैसी होनी चाहिए। सबसे पहले पोषक तत्वों से भरपूर संपूर्ण खाद्य पदार्थों पर यानी कि न्यूट्रिएंट रिच होल फूड्स पर ध्यान दें। Chicken, fish, eggs and plant based proteins जैसे लीन प्रोटीन्स को प्रेफरेंस दें। ये मेटाबॉलिज्म को बूस्ट देने और मसल मास को मेंटेन करने में हेल्प करते हैं, जो फैट लॉस के लिए ज़रूरी है। इसके बाद अपनी डाइट में avocado, nuts, seeds and olive oil जैसे हेल्दी फैट्स को शामिल करें। ये हेल्दी फैट्स हार्मोन्स को बैलेंस करने में हेल्प करते हैं and you feel full for a longer period of time. Vegetables, साबुत अनाज यानी कि होल ग्रेन्स और फ्रूट्स जैसे फाइबर रिच कार्ब्स को न छोड़ें। thyroid पेशेंट्स को अक्सर स्लो डाइजेशन का सामना करना पड़ता है, इसलिए फाइबर जो है वो डाइजेशन को बेटर बनाने में हेल्प करता है और ब्लड शुगर लेवल्स को स्टेबल रखता है। इसके अलावा मेक श्योर कि आप सेलेनियम एंड आयोडीन ले रहे हैं, जो Brazil nuts, fish and seaweed यानी कि समुद्री शैवाल जैसे खाद्य पदार्थों में पाए जाते हैं। ये मिनरल्स thyroid फंक्शन का सपोर्ट करते हैं और आपके मेटाबॉलिज्म को रेगुलेट करने में हेल्प कर सकते हैं। अंत में ऐसे खाद्य पदार्थों से सावधान रहें जो thyroid की मेडिकेशन में इंटरफेयर कर सकते हैं। सोया, अत्यधिक कैफीन और ब्रोकली जैसी कच्ची क्रूसिफेरस वेजिटेबल्स को अधिक मात्रा में खाने से बचें। thyroid पेशेंट्स के लिए फैट को इफेक्टिवली कम करने के लिए एक balanced whole food diet important है, इसलिए इसे रेगुलर एक्सरसाइज के साथ जोड़ें। अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगी तो वीडियो को लाइक, कमेंट एंड शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही साथ Facebook और Instagram पर हमें फॉलो करें और अधिक जानकारी के लिए हमारी वेबसाइट पर जाएं।